हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे। मैं हूं तारिक और आप देख रहे हैं बेसिक नॉलेज। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग बात करने वाले हैं प्रोटोजोआ जनित रोग के बारे में। तो चलिए आइए देखते हैं कि सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि प्रोटोजोआ होता क्या है। तो प्रोटोजोआ एक तरह का संघ होता है जिसके अंतर्गत जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। अगर इनके सूक्ष्म जीवों की बात की जाए तो यह एक कोश के जीव होते हैं और प्रोकैरियोटिक होते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले अगर रोगों की बात की जाए तो सबसे पहला रोग यहाँ पे लिखा हुआ है नंबर वन पे निद्रा रोग। इसको हम लोग ट्रिपैनोसोमियासिस भी कहते हैं और सामान्य भाषा में हम लोग इसको कहते हैं स्लीपिंग सिकनेस। निद्रा रोग में रोगी को नींद बहुत ज़्यादा आती है। बात इसके रोगजनक की करें, मतलब कि पैथोजन की अगर इसकी बात करें तो यह ट्रिपैनोसोमा नामक प्रोटोजोआ के द्वारा यह रोग होता है। बात की जाए इस रोग के वाहक के, मतलब कि इस रोग को फैलाता कौन है, तो एक सीसी मक्खी है जो इस रोग को फैलाती है। बात अगर हम लोग करें इस रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो यहाँ पे मस्तिष्क होता है मनुष्य का, जो कि इस रोग में प्रभावित होता है। तो यहाँ पे कुछ तीन चार पॉइंट है जो आपको याद रखना है, जैसे कि निद्रा रोग, इसको ट्रिपैनोसोमियासिस भी कहते हैं और स्लीपिंग सिकनेस भी कहते हैं। अगर रोगजनक मतलब कि पैथोजन की बात करें तो यह ट्रिपैनोसोमा की वजह से यह बीमारी होती है। अगर वाहक की बात करें मतलब कि कैरियर की बात करें तो सीसी मक्खी इसकी कैरियर होती है, मतलब कि इस बीमारी को फैलाती है। अगर पूछा जाए कि इसमें कौन सा अंग प्रभावित होता है इस बीमारी में, तो आपको बताना है मस्तिष्क। इस बीमारी में मस्तिष्क प्रभावित होता है। तो चलिए फिर अब बढ़ते हैं दूसरे बीमारी की तरफ, जो कि है मलेरिया। मलेरिया आप सबने कभी ना कभी सुना ही होगा। ज़्यादातर लोगों से अगर पूछा जाए कि मलेरिया होता कैसे है या मलेरिया होता किससे है, तो वो सीधे आंसर देते हैं मलेरिया मच्छर से होता है। तो ऐसा नहीं है, मच्छर बस इस बीमारी को फैलाने का काम करता है। मलेरिया जिसकी वजह से होता है उसका नाम है प्लाज्मोडियम। यह एक प्रोटोजोआ का जीव है प्लाज्मोडियम, जिसकी वजह से मलेरिया होता है। बात अगर हम लोग करें इसके रोगवाहक का, तो मैंने जैसे कि बताया अभी कि इसका जो रोगवाहक होता है वो मादा एनाफिलीज मच्छर होता है, मतलब कि ये मादा एनाफिलीज मच्छर के द्वारा यह बीमारी फैलाई जाती है। रोगजनक की बात करें, मतलब कि अगर हम लोग पैथोजन की बात करें तो प्लाज्मोडियम, जिसकी वजह से यह रोग होता है। बात अगर हम लोग करें मलेरिया परजीवी की खोज किसने की, तो यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है लेब्रान नामक वैज्ञानिक ने मलेरिया परजीवी की खोज की। मलेरिया परजीवी मतलब प्लाज्मोडियम की खोज किसने की, तो लेब्रान ने की। चलिए अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे। अगले पॉइंट पे लिखा हुआ है इसका संबंध मच्छर से सर रोनाल्ड रॉस ने बताया। तो यहाँ पे ये समझने योग्य बात है कि यहाँ पे प्लाज्मोडियम का जो संबंध है वो मच्छर से है, वह किस वैज्ञानिक ने बताया, तो यहाँ पे लिखा है सर रोनाल्ड रॉस। इन्होंने ही बताया था कि मच्छर से प्लाज्मोडियम का कुछ कनेक्शन है, कुछ संबंध है। चलिए फिर देखते हैं अब इस रोग में कौन सा अंग प्रभावित है या फिर बोले तो कौन सी कोशिका प्रभावित होती है, तो यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है प्रभावित आरबीसी अतः एनीमिया हो जाता है। देखिए एनीमिया एक तरह की कंडीशन है, एक तरह की सिचुएशन है जिसमें ब्लड कम हो जाता है। वो ब्लड किसी भी परिस्थिति में कम हो सकता है, उसको हम लोग बोलेंगे एनीमिया। तो आपको ये ध्यान में रखना है ब्लड का ऊपर नीचे होना क्या कहलाता है, एनीमिया कहलाता है। जैसे कि शरीर में जब ब्लड कम हो जाता है या ब्लड ब्लड कोशिकाएं कम हो जाती हैं तो उस सिचुएशन को हम लोग कहते हैं एनीमिया। तो यहाँ पे आरबीसी की जो संख्या है वो घट जाती है क्योंकि आरबीसी इस रोग में प्रभावित होती है। आरबीसी का फुल फॉर्म होता है रेड ब्लड कार्पसल्स। यह एक तरह की कोशिका है जो कि ऑक्सीजन परिवहन का काम करती है शरीर में। इसी के अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है। और हाँ, आरबीसी की एक बात और है, मनुष्य की जो आरबीसी आरबीसी होती है उस कोशिका में केंद्रक नहीं पाया जाता है। इस बात का ध्यान आपको रहना चाहिए। तो चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट कह रहा है कि दवाई। अब इसकी दवाई के बारे में यहाँ पे लिखा गया है कि जो मलेरिया हो जाए तो रोगी को कौन-कौन सी दवा का उपयोग करना चाहिए जिससे कि वो जल्द से जल्द ठीक हो सके। तो यहाँ पे दिया गया है दवा के बारे में, तो यहाँ दवाई है कुनैन और क्लोरोकुनैन। कुनैन और क्लोरोकुनैन यह दवा है जिससे मलेरिया को जल्द से जल्द ठीक किया जा सकता है। पूछा जाए कि ये कुनैन और क्लोरोकुनैन प्राप्त किससे होता है, तो आपको यहाँ ये जानना जरूरी है कि सिनकोना सिनकोना नामक एक वृक्ष होता है जिसकी छाल से कुनैन और क्लोरोकुनैन प्राप्त किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अगले पॉइंट में लिखा हुआ है लीवर व प्लीहा का आकार बढ़ जाता है। तो इस बीमारी की एक और एक और लक्षण है जिसमें कि लीवर मतलब कि यकृत और प्लीहा का आकार बढ़ जाता है। यकृत की बात की जाए तो यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है जिसमें हेपेटिक सेल्स होती हैं। इसके अध्ययन को हम लोग हेपेटोलॉजी भी बोलते हैं। तो ये सब बातें आपको ध्यान में रखना है। चलिए बढ़ते हैं अगले की तरफ। अगला है काला आजार। अगर इसकी में बात की जाए रोगजनक की, तो जो काला आजार जो बीमारी है वो लीशमानिया डोनोवनी के कारण होती है। काला आजार रोग है जो इसका जो पैथोजन है या रोगजनक है इसको यह लीशमानिया डोनोवानी है। सामान्यतः आपको याद रखना है कि काला आजार किससे होता है, तो लीशमानिया से होता है। अगर बात की जाए इसके रोगवाहक की, मतलब किसी कैरियर की बात की जाए तो बालू मक्खी, इसको इंग्लिश में इंग्लिश में सैंड फ्लाई कहते हैं, जिससे यह बीमारी फैलाई जाती है। बात किया जाए कि इस रोग में कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो यहाँ पे आपको यहाँ यहाँ की जैसा कि लिखा हुआ है अस्थि मज्जा प्रभावित होता है। तो इस रोग में अस्थि मज्जा प्रभावित होता है। यहाँ पे एक और बात लिखी है एनीमिया। तो जैसा कि मैंने बताया एनीमिया वह सिचुएशन या वह स्थिति है जिसमें शरीर में ब्लड की मात्रा घट जाती है या ब्लड सेल्स की मात्रा कम हो जाती है, चाहे वो आरबीसी की हो, चाहे वो डब्ल्यूबीसी की हो, चाहे वो ब्लड प्लेटलेट्स की हो। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है, अगर पूछा जाए काला आज़ार में कौन सा, कौन सी ब्लड सेल्स घट जाती है, तो आपको ये याद रखना है कि काला आज़ार में डब्ल्यूबीसी घट जाती है। और डब्ल्यूबीसी का काम क्या है? रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना, इम्यून सिस्टम को इंक्रीज़ करना। तो जैसे कि जब डब्ल्यूबीसी घट जाएगा तो इस रोग में हमारा इम्यून सिस्टम भी कमज़ोर पड़ जाएगा, तो यह भी एक इस रोग का महत्वपूर्ण लक्षण है। तो लीशमानिया मतलब काला आज़ार में आपको ये तीन चीज़ें याद रखनी है। जो इसका रोगजनक है वो लीशमानिया है, इसका जो वाहक है वो बालू मक्खी है, और इसमें एनीमिया हो जाता है, और इसमें जो प्रभावित अंग है वो क्या है, अस्थिमज्जा है, और इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता वीक हो जाती है। चलिए अब बढ़ते हैं अब अगले बीमारी की तरफ। तो यह है पेचिस। पेचिस आप सब जानते ही होंगे, लूज मोशन बोलते हैं इसको, दस्त भी बोलते हैं। तो यह एंटअमीबा हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोआ से होता है। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका, ये नाम आप याद कर लीजिएगा, जिसकी वजह से पेचिस होता है। पूछा जाए इसमें कौन सा अंग प्रभावित होता है, तो पेचिस में बड़ी आंत प्रभावित होती है, क्योंकि जब इन्फेक्शन होता है, इस एंटअमीबा हिस्टोलिटिका का इन्फेक्शन होता है, तो यह एंटअमीबा हिस्टोलिटिका जाकर हमारी आंत को संक्रमित कर देते हैं, जिससे हमारे पेट में ऐंठन, पेट में दर्द, मल के रास्ते खून आना, ये सारी चीज़ें होती हैं। अगर एंटअमीबा हिस्टोलिटिका की संख्या जब हमारी आंत में बढ़ जाती है तो क्या होता है, तब यह एंटअमीबा हिस्टोलिटिका हमारी आंत के दीवारों को छेद करके हमारी रक्त धारा में पहुंच जाते हैं, जिससे यह फिर हमारे दिमाग में, हमारे हृदय में, हमारे यकृत में, हमारे लंग्स में, मतलब कि हमारे फेफड़ों में पहुंचकर उनको संक्रमित करते हैं। तो ये भी एक खतरनाक बीमारी है। अगर पूछा जाए कि यह होता कैसे है, तो यह दूषित जल व भोजन के द्वारा फैलता है। इसीलिए कहा जाता है आप अगर बाहर से फल लेकर आ रहे हैं तो उसको धुल के खाएं, खा भोजन को अच्छे से पका के खाएं, साफ़ सफाई का ध्यान रखें, ये सब सारी चीज़ें। तो पेचिस में आपको याद रखना है एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के द्वारा ये बीमारी होती है। प्रभावित जो अंग है वो बड़ी आंत है और दूसरी जल व भोजन के द्वारा यह बीमारी फैलती है। यहाँ पे जो अगली बीमारी है वो पायरिया है। अगर पायरिया की बात की जाए तो इसका जो रोग कारक है, जो पैथोजन है, यह है एंटअमीबा जिंजीवैलिस। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि जो पायरिया जिसकी वजह से होता है उसका नाम है एंटअमीबा हिस्टोलिटिका। ये भी एक प्रकार का प्रोटोजोआ का जीव है। इसमें जो प्रभावित अंग है वो दांत है। दांत के साथ साथ मसूड़ों से खून आने लगता है, मसूड़ों में पस जमने लगता है, दांतों में दर्द रहता है, ये सब सारी परेशानियां मनुष्य को झेलनी पड़ती हैं। तो पायरिया, पायरिया में आपको याद रखना है, पायरिया का जो रोग कारक होता है, जो पैथोजन होता है, वह एंटअमीबा जिंजीवैलिस होती, होता है और जो प्रभावित अंग होता है वह दांत होता है। अब चलिए बात करते हैं अगले रोग की। तो अगला रोग है यहाँ पे ल्यूकोरिया। ल्यूकोरिया सामान्यतः महिलाओं में होता है।
इसमें जो प्रभावित अंग होता है वह मादा जननांग प्रभावित अंग होता है। यह रोग फैलता कैसे है? तो यह रोग एक यौन संचरित रोग है, सेक्सुअल एक्टिविटी के माध्यम से यह रोग फैलता है। अगर बात करें इस रोग के कारक की तो यह इस रोग का जो कारक है वह ट्राइकोमोनास है। ट्राइकोमोनास एक तरह का प्रोटोजोआ का जीव है जिसके कारण ल्यूकोरिया नामक बीमारी होती है। यह समानता फीमेल में होती है और जो इसका प्रभावित अंग, मतलब जिस अंग को यह बीमारी प्रभावित करती है वह है मादा जनन अंग और यह एक यौन संचरित रोग है। तो हम लोगों ने इस वीडियो के अंतर्गत बात की ल्यूकोरिया की, पायरिया की, पेचिस की, काला आजार की, मलेरिया की और निद्रा रोग की। तो आशा है आपको ये छह समझ में आ गए होंगे, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे कोई सरकारी भर्ती का एग्ज़ाम हो, चाहे कोई टीचिंग एग्ज़ाम हो, चाहे कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, जिसमें भी सामान्य विज्ञान पूछा जाता है उन सब के लिए ये सारे टॉपिक्स, यह सारे रोग बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो के अंतर्गत हम लोग जानेंगे वायरल डिजीज़, बैक्टीरियल डिजीज़, मतलब कि विषाणु जनित रोग के बारे में और जीवाणु जनित रोग के बारे में। तो अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि जब भी जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचे। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।